Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ दाल पिट्ठी की रेसिपी, जिसे दाल ढोकली भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम नॉर्मल आटा गूंद लेंगे। जैसे आप रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं, वैसे ही आप नॉर्मल आटा गूंद लें और आप इसे थोड़ा मोटा बेल लें, जैसे आप रोटी बेलते हैं उससे। अब हम इसे ग्लास से सर्कल शेप में कट कर लेंगे। आप ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा छोटा सर्कल शेप में कट ना करें, ये एक परफेक्ट शेप है। और हम इसे इस तरह से मुड़कर पिट्ठी का शेप दे देंगे। आप चाहे तो कोई और शेप भी दे सकते हैं। और इसी तरह से हम तीन चार रोटी और बेल लेंगे और इस तरह से हम दाल पिट्ठी रेडी कर लेंगे। देखिए ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख लेते हैं। देखिए कितना परफेक्ट शेप है। मैंने मूंग मसूर की दाल में हल्दी और नमक डालकर दो से तीन सीटी लगाकर दाल रेडी कर लिया है और हम दाल को साइड कर लेंगे और हम हम तड़के का प्रिपरेशन इसके लिए मैंने कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल ले लिया है। आप चाहे तो तेल की जगह घी भी ले सकते हैं। उसमें मैंने एक चम्मच जीरा और दो से तीन सूखी लाल मिर्च डाल दी है और हम इसमें स्वाद के लिए थोड़ा सा हींग भी डाल देंगे और दो से तीन गार्लिक को आप बारीक काट कर इसमें डाल दें। गार्लिक का फ्लेवर इसमें काफ़ी अच्छा आता है और मैंने इसमें दो से तीन हरी मिर्च को भी बारीक काट कर इसमें डाल दिया है। एक प्याज को आप इस तरह से लंबे शेप में कट कर लें और इसे इसमें डाल दें और प्याज को हम ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज भुन जाने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे मैंने डाला है हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं, सिर्फ हल्दी और मिर्च पाउडर, इससे ही काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। मैंने एक छोटे टमाटर को ले लिया है और इसे क्यूब्स में कट करके इसमें डाल दिया है। टमाटर को भी हम प्याज और मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने तक हम इसे पकाएंगे। दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भुनने के बाद हमारा टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है, हमारे मसाले भी भुन चुके हैं। अब हम इसमें बारीक कटी धनिया पत्ती डालेंगे और उसे भी मसालों के साथ भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। धनिया पत्ती हम दो बार डालेंगे, एक बार मसाले के साथ और एक बार हम ऊपर से गार्निशिंग में डालेंगे। इन सबको भूनने के बाद जो दाल हमने बनाया था उसे हम इसमें एक एक करके मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें मूंग मसूर की दाल का इस्तेमाल किया है। अगर आप तूर दाल खाते हैं तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, क्योंकि हमें अभी दाल थोड़ा पतला ही रखना है, ज़्यादा गाढ़ा दाल हमें नहीं रखना है। दाल को अच्छे से उबल जाने के बाद हमने जो पिट्ठी रेडी की थी उसे हम एक एक करके दाल में डाल देंगे। कम मसालों के साथ एक बार इस तरह से आप दाल पिट्ठी घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में काफ़ी स्वादिष्ट बनती है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। अगर आपके घर में बची हुई दाल रखी है तो आप उससे भी ये बना सकते हैं।
इन सबको हम मिक्स करके ऊपर से गार्निशिंग में हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती, रोस्टेड लाल मिर्च का पाउडर और रोस्टेड जीरा पाउडर हम इसमें डालेंगे। अगर आपके पास गरम मसाला है तो आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। इस समय आप नमक चेक कर लें, अगर नमक कम है तो आप इसमें नमक और ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक उबाल लेंगे। उसके बाद हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और पाँच मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएँगे। बीच बीच में आप इसे एक से दो बार मिक्स करते रहें और फिर से हम ढक्कन लगाकर पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पकाएँगे। हमारी दाल पिट्ठी बनकर रेडी हो चुकी है। रेसिपी के साथ आप एक बार दाल पिट्ठी ज़रूर बनाएँ।